नमस्कार विद्यार्थियों, कैसे हैं आप? आइए आपका हमारे इस YouTube channel online classes by S L Jat पर स्वागत है। विद्यार्थियों, आज की जो हमारी क्लास है प्रयास कार्यपुस्तिका गणित कक्षा चार एवं पाँच के अंतर्गत सत्र पर्यंत उपचारात्मक शिक्षण हेतु सीखने का स्तर दो और इसमें हमारा आकलन पाँच। आज की क्लास में हम आकलन पाँच कॉल करेंगे जो पेज नंबर चौरासी पर है। आइए शुरू करते हैं। आकलन पाँच, इसमें सही उत्तर पर सही का निशान लगाइए। तो हमें यहाँ जो प्रश्न दे रखे हैं उनमें सही उत्तर पर हमें सही का निशान लगाना है। पहला प्रश्न है, नीचे दिए गए चित्र में कितनी सीधी रेखाएं हैं? इस चित्र में कितनी सीधी रेखाएं हैं? देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। कितनी सीधी रेखाएं हैं? छः। तो कहाँ लिखा हुआ है ये? ख पर छः। तो ये वाला सही उत्तर होगा इसका। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न दूसरा, नीचे दिए गए चित्र में कितनी घुमावदार रेखाएं हैं? तो विद्यार्थियों इसमें घुमावदार रेखाएं कितनी है? एक, दो, उसके बाद में ये विद्यार्थियों ये सीधी है तो ये एक और दो कितनी है? दो। तो हम यहाँ लगाएंगे ख पर सही का निशान। ठीक है विद्यार्थियों, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है तीसरा सवाल, किस आकृति में सिर्फ सीधी रेखाएं हैं? इनमें से किस आकृति में सिर्फ सीधी रेखाएं हैं? देखिए इसमें भी घुमावदार हैं, इसमें भी घुमावदार हैं, इसमें भी घुमावदार हैं, इसमें देखिए सभी रेखाएं सीधी हैं। इस सही उत्तर होगा इसका ख। अगला सवाल विद्यार्थी यहाँ चौथा आना चाहिए और ये पांचवा होगा, सही कर दीजिए आप। चौथा सवाल, किस वस्तु में एक भी कोना नहीं है? इनमें से किस वस्तु में एक भी कोना नहीं है? विद्यार्थी देखिए क, ख, ग और ग, इनमें से ये ग वाले जो आकृति है इसमें एक भी कोना नहीं है, तो इसे हम सही लगाएंगे। अगला प्रश्न पांचवा, किस वस्तु को छापने पर आयत की आकृति प्राप्त होगी? इनमें से किस वस्तु की जो आकृति है वह आयत की जैसी होगी। तो विद्यार्थी इसमें ये क वाली ईंट जो है इसकी जो चापने पर आयत की आकृति प्राप्त होगी, तो सही उत्तर होगा इसका क। ठीक है विद्यार्थियों, इस प्रकार से हमने आज की क्लास में आकलन पाँच को हल किया। आप भी इस आकलन को समझ करके हल कीजिए। विद्यार्थियों, आप हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हो और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो नीचे दिए गए लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबा करके हमारे इस YouTube channel online classes by S L को सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन ऑल नोटिफिकेशन के लिए दबाइए ताकि आप तक हमारा लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पहुंच पाएँ। आप अधिक से अधिक विद्यार्थियों मित्रों तक हमारे वीडियो शेयर जरूर कीजिए और नीचे दिए गए कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके बताइए कि आपको ये हमारा वीडियो कैसा लगा। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली क्लास में नए वीडियो नए कंटेंट के साथ में। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। आपका दिन शुभ रहे। Thank you.